नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज वर्ल्ड कप का उनतीसवां मैच खेला जाएगा, जो कि इंडिया और इंग्लैंड के बीच में कोलकाता के ईडन गार्डन में दोपहर को दो बजे स्टार्ट होगा। तो आज के मैच की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर आज के मैच में हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक होंगे, साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन हमें किसे बनाना है, और आज के मैच में आपको यूनिक टीम देखने को मिलेगी और कैप्टन और वाइस कैप्टन भी आपको यूनिक मिलेंगे। अब दोस्तों कोलकाता में आपको विकेट गिरते हुए दिखाई देंगे, इसलिए आपको बॉलर में से कैप्टन और वाइस कैप्टन सेलेक्ट करना है। और मैं आपके लिए यहाँ पर चार प्रेडिक्शन लेकर आया हूँ। अब इन चार प्रेडिक्शन में आपको यूनिक टीम भी देखने को मिलेंगी, जिससे कि आप यहाँ पर दो करोड़ का प्राइज विन कर सकते हो। तो और दोस्तों ये हमारा Telegram channel है। टॉस के बाद फाइनल टीम हम आपको यहीं पर प्रोवाइड करते हैं, small league plus grand league दोनों की। तो इसका लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, अगर लिंक से ओपन हो तो आप सर्च करके हमारे real channel से जुड़ सकते हो। डिस्क्रिप्शन में जाकर आपको इस लिंक को ध्यान से मैच करना है, Telegram channel के लिंक को। यही real channel की एकमात्र पहचान है, अदरवाइज आप fake channel पर जाओगे और फिर वो आपसे फ्रॉड करेगा। तो दोस्तों विकेट कीपर सेक्शन में चार ऑप्शन है और चारों ही विकेट कीपर सबसे इंपॉर्टेंट है। जॉनी बेयरस्टो इंग्लैंड की तरफ से ओपन करेंगे और यहाँ पर ये दोनों प्लेयर मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करने आएंगे, लेकिन फॉर्म अभी देखा जाए तो लोकेश राहुल की अच्छी है। तो यहाँ से मैं दो प्लेयर को अपनी टीम में सेलेक्ट करूँगा, लोकेश राहुल, जॉनी बेयरस्टो। चाहो तो तीन प्लेयर को भी ले सकते हो, लेकिन आज के मैच में विकेट गिरेंगे, इस वजह से यहाँ पर आपको बॉलर को सिलेक्ट करना है। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो रोहित शर्मा लगातार अच्छी फॉर्म में है, विराट कोहली अच्छी फॉर्म में है, बेन स्टोक्स का करंट फॉर्म खराब है, जॉय रूट हो सकता है आज के मैच में आपको दो से तीन ओवर भी करते हुए दिखाई दे। शुभमन गिल का भी फॉर्म कुछ खास नहीं है, श्रेयस अय्यर आज के मैच में खेलेंगे, डेविड मलान को आप ड्रॉप कर सकते हो, इंग्लैंड की तरफ से ओपन करेगा। सूर्य कुमार यादव आज के मैच में खेलने वाले हैं। तो यहाँ से रोहित शर्मा, विराट कोहली दो प्लेयर हो गए। अब यहाँ से आपको जॉय रूट को सिलेक्ट करना है। अब ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो रविंद्र जडेजा है, मोइन अली है और यहाँ से डेविड विली, लिविंग स्टोन। तो दोस्तों आज के मैच में ये विकेट निकाल सकता है और अगर इंग्लैंड की बैटिंग आती है तो लिविंग स्टोन को भी ट्राई करना है और लिविंग स्टोन भी आज के मैच में आपको तीन से चार ओवर करते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो यहाँ से आपको कौन से प्लेयर को सिलेक्ट करना है, रविंद्र जडेजा को फिक्स रखना है और चाहो तो डेविड विली को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो जसप्रीत बुमराह है, मोहम्मद सिराज है, मोहम्मद शमी है, Kuldeep Yadav, Mark Wood, Adil Rashid, Chris Woakes, ये आज के मैच में खेलने वाले हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जसप्रीत बुमराह को फिक्स रखना है और उसके बाद कुलदीप यादव को आज अपनी सभी टीम में न केवल फिक्स रखना है बल्कि कैप्टन और वाइस कैप्टन भी सिलेक्ट करना। मार्क वुड जो कि बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं और उसके बाद आदिल राशिद, ये आज के मैच में इंपॉर्टेंट प्लेयर है, अपनी सभी टीम में ट्राई करना है। तो यहाँ से मैं आदिल राशिद को अपनी टीम में सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से हम, हमें एक फास्ट बॉलर को सिलेक्ट करना है। तो मोहम्मद शमी को अपनी टीम में सेलेक्ट करूँगा। अब एक प्लेयर हमें और सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों एक प्लेयर आपको कौन सा सिलेक्ट करना है, यहाँ से मार्क वुड के साथ जा सकते हो, डेविड विली के साथ जा सकते हो, इस तरह से। तो ये एक हमारा यूनिक कॉम्बिनेशन हो गया। अब हमें यहाँ पर एक चेंज और करना है, जैसे कि आपको क्या करना है, यहाँ से फास्ट बॉलर को ड्रॉप करना, मोहम्मद शमी या फिर मार्क वुड, और इसकी जगह आपको जोस बटलर के साथ जाना। एक कॉम्बिनेशन ये हो गया। अब यहाँ पर आप चाहो तो जॉय रूट को ड्रॉप करके इसकी जगह डेविड विली के साथ जा सकते हो, क्रिस वॉक के साथ जा सकते हो, और यहाँ पर आपको मोहम्मद शमी के साथ जाना है, इस तरह से। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप सिर्फ तीन बॉलर को अपनी टीम में सेलेक्ट करते हो इंडिया के, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, कुलदीप यादव को कैप्टन बनाना है, वाइस कैप्टन रविंद्र जडेजा को। अब यहाँ से आपको जॉय रूट को ड्रॉप करना है, जैसे कि यहाँ से मैं जॉय रूट को ड्रॉप करूँगा और उसके बाद हमें यूनिक कॉम्बिनेशन बनाना है, मोहम्मद शमी को अपनी टीम में सेलेक्ट करना है, इस तरह से। ये एक हमारी यूनिक टीम हो गई। अब यहाँ पर आपको कैप्टन विराट कोहली को बनाना है और उसके बाद वाइस कैप्टन आपको कुलदीप यादव, रविंद्र जडेजा, इन दोनों में से वाइस कैप्टन सेलेक्ट करना है। इसके अलावा जोस बटलर को वाइस कैप्टन बना सकते हो। अब दोस्तों रोहित शर्मा को भी आप ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा यहाँ पर बॉलर के साथ जा सकते हो, या तो आप डेविड विली के साथ जाइए, जैसे कि मैं यहाँ पर रोहित शर्मा को ड्रॉप करता हूँ। जैसे रोहित शर्मा को ड्रॉप किया, अब यहाँ पर या तो जॉय रूट के साथ जा सकते हो इस तरह से। अब इस टीम में आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सीधा सीधा कैप्टन विराट कोहली को बनाना है और फिर वाइस कैप्टन के एल राहुल को। ये हमारा एक कॉम्बिनेशन हो गया। अब यहाँ पर आप देख सकते हो मार्क वुड बैटिंग से आपको पॉइंट देगा। आदिल राशिद आज के मैच में इंपॉर्टेंट पिक होगा, जो कि मिडिल में विकेट निकालेगा, जैसे कि रोहित शर्मा का भी विकेट निकाल सकता है। उसके बाद श्रेयस अय्यर है, इस तरह से ये विकेट निकालेगा। तो राशिद खान को फिक्स प्लेयर बनाना है। फिक्स प्लेयर कौन से हो गए, राशिद खान, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह, रविंद्र जडेजा, कुलदीप यादव, और यहाँ से इंग्लैंड में आप चाहो तो मार्क वुड को भी फिक्स प्लेयर बना सकते हो। तो इस तरह से आपको अपना कॉम्बिनेशन रोटेट करना है। और अब हम एक एक करके अपनी सभी टीम को ओपन करके देखते हैं, चारों टीम को ओपन करते हैं। तो ये हमारी सबसे पहली टीम है। अब इस टीम में आप देख सकते हो विराट कोहली को कैप्टन बनाया, कुलदीप यादव को वाइस कैप्टन बनाया, डेविड विली है। अब आप इसकी जगह मार्क वुड के साथ भी जा सकते हो और यहाँ पर आप देख सकते हो जॉय रूट है। अब दोस्तों जोस बटलर पर भी आप रिस्क ले सकते हो, इसकी जगह एक एक्स्ट्रा बॉलर के साथ जा सकते हो। इस टीम में मैंने शुभमन गिल को ड्रॉप किया, आप चाहो तो रोहित शर्मा की जगह शुभमन गिल को सिलेक्ट कर सकते हो।
अब हम अपनी दूसरी टीम को ओपन करके देखते हैं। तो ये हमारी दूसरी टीम है, विराट कोहली को कैप्टन और यहाँ पर लोकेश राहुल को वाइस कैप्टन। अब आप चाहो तो वाइस कैप्टन रोटेट करते रहिए, जैसे कि वाइस कैप्टन बटलर को बना सकते हो, मोहम्मद शमी को बना सकते हो, कुलदीप यादव आपके लिए बेस्ट होगा वाइस कैप्टन के लिए। इसको आपको तभी वाइस कैप्टन बनाना है जब आप मिडिल ऑर्डर में किसी प्लेयर को ड्रॉप करना है या फिर टॉप ऑर्डर के जैसे कि बेरिस्टो को रखा है तो ये फिर पावर प्ले में इसका विकेट कुलदीप यादव निकालेगा। अब हम अपनी तीसरी टीम को ओपन करके देखते हैं। तो ये हमारी तीसरी टीम है। अब इसमें कुलदीप यादव को कैप्टन और रविंद्र जडेजा को वाइस कैप्टन और यहाँ पर मैंने के राहुल को ड्रॉप किया है और तीनों ओपनर को मैंने यहाँ पर ट्राई किया है। अब इस टीम में जो रूट को ड्रॉप करके डेविड विली के साथ जा सकते हो, तो ये कुछ चेंज आप कर सकते हो। और अब हम अपनी फाइनल टीम को ओपन करके देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारी फाइनल टीम है, यूनिक टीम है। अब इस टीम में आप देख सकते हो कुलदीप यादव को मैंने कैप्टन बनाया है और यहाँ पर मिडिल ऑर्डर के प्लेयर मेरे पास लिविंग स्टोन है, डेविड विली है और राशिद है और मार्क वुड भी रन बनाएगा। इस वजह से यहाँ पर मैंने कुलदीप यादव को कैप्टन बनाया जो कि मिडिल ऑर्डर को ब्रेक करेगा, विकेट निकालेगा। विराट कोहली को वाइस कैप्टन बनाया और के राहुल है। अब इसमें आप चाहो तो जोस बटलर की जगह बैरिस्टो को ट्राई कर सकते हो। तो इस तरह से आपको अपना कॉम्बिनेशन रोटेट करना है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का video. video आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और अपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका।